Hello and welcome to my channel Flavors of Riki's Kitchen. I hope कि आप सब हेल्दी हैं। आज मैं बनाने वाली हूँ एक बहुत ही पसंदीदा और फेमस ब्रेकफास्ट रेसिपी। ये एक South indian डिश है, इसका नाम है मेदू वड़ा। मैं इसके साथ सांभर का भी रेसिपी शेयर करूँगी। एकदम फटाफट बन जाने वाला जो इंस्टेंट सांभर होता है ना, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, वही वाला सांभर का रेसिपी मैं शेयर करूँगी। तो आज का रेसिपी है सांभर वड़ा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैं पहले बना लूँगी सांभर। सांभर बनाने के लिए ये तुअर का दाल है। तुअर का दाल को मैंने दो घंटा भिगो के रख दिया था। ऐसे अच्छे से धो के वो गंदा पानी फेंक के फिर अच्छा वाला पानी से दो घंटा भिगो के रख दिया था। अच्छे से फूल गया है। कुछ वेजिटेबल्स कट कर लिया है मैंने। थोड़ा लौकी टुकड़ा में कट कर लिया है। Beans, आलू, आलू का मैंने छिलका हटाया नहीं है, विथ छिलका ही मैंने लिया है। Drumstick लिया है मैंने, सहजन जो होता है ना, सजना का डाटा, वो वो मैंने एक ही लिया है, उसको मैंने करीब छः सात टुकड़ा हुआ है। साथ ही मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है और सात से आठ जो Sambhar onion होता है ना, वो छोटा वाला अनियन, एकदम छोटा छोटा, उसे Sambhar onion कहता है, वो मैंने करीब छः से सात ले लिया है, आधा आधा टुकड़ा में कट करके। तो मैं एक प्रेशर कुकर ले लेती हूँ। प्रेशर कुकर में जो भिगोया हुआ तुअर का दाल है वो मैंने पानी झरा के ले लिया है। साथ ही जितना भी वेजिटेबल्स मैंने कट कर लिया है सब एक साथ ले लूँगी। ये एकदम इंस्टेंट वाला झटपट वाला सांभर रेसिपी है। तो देखिए ऐसे आप बनाइएगा, टेस्ट तो एकदम ए सेम ही आएगा और बन भी जाएगा बहुत इजीली, कभी भी आप बना के खा सकते हैं। सारे चीज़ें मैंने ले लिया है प्रेशर कुकर में। साथ ही मैं उसमें दे रही हूँ करीब एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर। साथ ही मैं दे रही हूँ इधर दो चम्मच नमक। अभी दो चम्मच नमक डाल रहे हैं, बाद में अगर टेस्ट करने के बाद लगा तो और डालेंगे। इसके साथ ही मैं दो बड़ा चम्मच सांभर पाउडर जो होता है सांभर मसाला, वो डाल देती हूँ। ये जो सांभर मसाला आज मैं यूज़ कर रही हूँ ये ये रेडीमेड वाला है जो मार्केट में मिलता है पैकेट, वही वाला है। मैं एक वीडियो और लेके आऊँगी, उसमें मैं ऑथेंटिक स्टाइल में, उडुपी स्टाइल में जो सांभर बनता है वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। तब मैं घर में कैसे सांभर मसाला बनाता है वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। आज का वाला सांभर जो है वो इंस्टेंट वाला है, तो इसलिए मसाला भी इंस्टेंट वाला ही मैंने यूज़ किया है। सब चीज़ों के साथ मैंने करीब दो कप पानी भी डाल दिया है और अच्छे से सारे चीज़ों को पानी के साथ मिला लिया है। मसाला, नमक, हल्दी सब इसी के साथ है, कुछ भी अलग से हमें करने का ज़रूरत नहीं है। वेजिटेबल्स वगैरह सब चीज़ मिला के दाल के साथ एक साथ सीटी लगाएंगे।
तो देखिए सारे चीज़ों को मैंने मिला लिया है। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे और दो सीटी आने तक इसे पकाएंगे। दो सीटी भी मैं पहला वाला जो सीटी है वो हाई फ्लेम में लूँगी, उसके बाद फ्लेम को एकदम लो करके फिर दूसरा वाला सीटी होने तक वेट कीजिएगा। जैसे ही लो फ्लेम में दूसरा सीटी हो जाए वैसे ही आप गैस बंद करके इसे प्रेशर रिलीज़ होने के लिए छोड़ दीजिएगा। तुरंत मत खोलिएगा, प्रेशर को ऑटोमेटिक रिलीज़ होने दीजिएगा। देखिए मेरा प्रेशर कुकर का प्रेशर ऑटोमेटिकली रिलीज़ हो गया है, ढक्कन खोल लिया है मैंने, सारे चीज़ें अच्छे से बॉयल हो गया है। दाल को मैं एक हैंड विस्कर से थोड़ा सा घोटूंगी, उससे पहले जितना भी सहजन के डाटा है वो मैं अलग से निकाल के ले रही हूँ, क्योंकि वो हमें गोटा गोटा चाहिए, वो टूट नहीं जाना चाहिए। बाकी के सारे वेजिटेबल्स जो है वो सेमी स्मैश कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा मुंह में आएगा और थोड़ा थोड़ा स्मैश हो जाएगा। सांभर में ऐसे ही अच्छा लगता है। तो देखिए मैं स्मैशर से अच्छे से स्मैश करके फिर एक हैंड विस्कर से ऐसे विस्क करके ले लेती हूँ। दाल भी जो है वो अच्छे से पानी के साथ स्मैश हो जाएगा और वेजिटेबल्स भी सेमी स्मैश हो जाएगा। बहुत ही गाढ़ा है, इसके साथ हमें ढेर सारा पानी और ऐड करना है, लेकिन उससे पहले मैं इसमें करीब आधा कप टैमरिंड का पल्प जो है, इमली का पल्प, वो ऐड कर लिया है और साथ ही मैंने एक चम्मच गुड़ का इस्तेमाल किया है। जो सांभर होता है ना, वो साउथ इंडिया में अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग किस्म से बनता है और हर सांभर का अलग-अलग टेस्ट होता है। मैं बेंगलोर में रहती हूँ, यहाँ पे कर्नाटका में जैसा सांभर बनता है ना, उसमें हल्का सा मिठास रहता है क्योंकि उसमें गुड़ डाला जाता है। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, इसलिए मैंने भी थोड़ा सा डाला। अब प्रेशर कुकर को हटा के एक तड़का पैन ले लेते हैं गैस के ऊपर। उसमें मैंने डाला है करीब तीन से चार चम्मच सनफ्लावर ऑयल। ऑयल गर्म होते ही मैंने उसमें डाला है एक चम्मच राई, सरसों का दाना, एक चम्मच जीरा और सॉरी जीरा मैंने नहीं डाला है, सरसों का दाना के साथ मैंने डाला है एक चम्मच मेथी, जो साबुत मेथी आता है वो, साथ ही थोड़ा सा Hing डाला है, करीब एक मुट्ठी करी पत्ते और तीन से चार सूखे वाले लाल मिर्च जो होता है ये। अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे तेल में और यही वाला तड़का जो है वह दाल में छौंक लगा लेंगे। तो बस हो गया है मेरा इंस्टेंट वाला सांभर रेडी। एकदम एग्जैक्टली जो रेस्टोरेंट में मिलता है ना, जो सांभर या इडली के साथ देता है, डोसे के साथ, एग्जैक्टली वही वाला सांभर का टेस्ट आएगा। बट देख, आपने देखा ना कितना फटाफट बन गया। और जितना भी सहजन का डाटा मैंने उठा के रख दिया था वो भी मैंने डाल दिया है। थोड़ा सा और पानी डाल के करीब दो से तीन मिनट तक और उबाला है। उबाल के मैंने गैस बंद करके ढक्कन लगा के रख दिया है। सांभर रेडी है। वड़े के लिए ये उड़द का दाल है। उड़द का दाल को मैंने ओवरनाइट सोक किया था। ये एक कप उड़द का दाल है। एक कप उड़द का दाल को मैंने अच्छे से धो के ओवरनाइट सोक किया था रात भर। सुबह देखिए दाल अच्छे से सोक हो गया है। बिना पानी का इसे हमें पीसना है।
मैं छोटा, मेरा दाल कम है क्वांटिटी में, मैं छोटे वाले मिक्सिंग जार में ही पीस के ले लेती हूँ, दो बार में मेरा पीसना हो जाएगा। देखिए एकदम बा, एकदम बारीक नहीं करना है, एकदम फाइन नहीं करना है और दरदरा भी नहीं रखना है, मतलब एकदम हल्का हल्का सा दरदरापन रहेगा उतना पीसना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत लगे तो ही आप एक या दो चम्मच पानी का इस्तेमाल कीजिए, वरना अवॉइड कीजिए पानी का इस्तेमाल करना। देखिए मेरा दाल पीस के हो गया है अच्छे से। उसमें मैं डालूँगी कुछ INGREDIENTS फ्लेवर के लिए। एक इंच अदरक का टुकड़ा मैंने ग्रेट करके डाल दिया है। साथ ही मैंने सूखा हुआ करी पत्ता लिया था करीब एक मुट्ठी, उसे मैंने हाथ से क्रश करके डाला है। दो हरी मिर्चियों को मैंने बारीक चॉप करके डाला है। साथ ही मैंने डाल दिया है नमक सब स्वाद अनुसार। उसके साथ मैंने डाला है थोड़ा सा Hing एक चुटकी और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। साथ ही मैं डालूँगी आधा चम्मच साबुत जीरा और ये है चावल का आटा। चावल का आटा ही मेरा ये टिप है, आप जब भी घर में मेदू वड़ा बनाएंगे तो बैटर में करीब एक चम्मच या दो चम्मच चावल का आटा ज़रूर डालिएगा। चावल का आटा डालने से एक ऊपर से जो क्रिस्पीपन आता है ना वड़े का, अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से क्रिस्पी, वो टेक्सचर आपको आएगा। और अगर बाई चांस आपका दाल का बैटर में थोड़ा सा पानी ज़्यादा हो भी जाए तो भी अगर आप उसमें चावल का आटा डाल के ऐसे फेंटेंगे ना, एक्स्ट्रा जितना भी मॉइस्चर है वो चावल का आटा सोख कर लेगा और बैटर जो है वो बहुत पतला नहीं होगा। ज़्यादा पतला बैटर होगा तो वड़ा जो है वो तेल में डालते ही बहुत ज़्यादा पानी पी लेगा, सॉरी तेल पी लेगा और अच्छा लग नहीं लगेगा खाने में। देखिए मेरा वाला जो बैटर है इसमें एकदम बिल्कुल भी एक्स्ट्रा पानी नहीं है। करीब उसके साथ मैंने हरा धनिया भी डाला था काट के, वो मैं बोलना भूल गई थी। ये मैं क्या कर रही हूँ देखिए, एक कटोरा पानी लिया है। इस वड़े इस वड़े का जो ये है ना बैटर, इसे मैंने करीब सात से आठ मिनट तक कंटिन्यूअसली हाथ से फेंटा है। ये लाइट भी हो गया है और फूल भी गया है, साथ ही कलर भी इसका लाइट हो गया है। लेकिन परफेक्टली फेंटना हुआ है कि नहीं देखने के लिए मैंने एक कटोरा पानी में थोड़ा सा बैटर डाला। आपने देखा ना बैटर जो है वो ऊपर तैर रहा था, नीचे नहीं चला गया। ऐसा ही इतना लाइट होना चाहिए बैटर कि बैटर तेल में पानी में तैरने लगे, तब आप समझिएगा कि आपने अच्छे से फेंटा है। लेकिन अच्छे से फेंटने के लिए मिनिमम सात से आठ मिनट तक कंटिन्यूअसली हाथ से फेंटना ज़रूरी है। अब देखिए मैं क्या कर रही हूँ, कढ़ाई चढ़ा दिया है मैंने तेल का, उसमें मैंने डीप फ्राई करना है ये वड़े जो है उसे। तेल जब तक गर्म होता है मैं क्या कर रही हूँ, एक मैंने चाय छन्नी ले लिया है, उसका पीछे तरफ को मैंने थोड़ा सा पानी लगा लिया है। फिर मैं जितना साइज़ का वड़ा बनाना है उतना ही बैटर हाथ में ले लेना है डा, दाल का, और ऐसे ऊपर दे देना, ऊपर रख देना है छन्नी के ऊपर।
और हाथ से एक छोटा सा छेद बना लेना है। फिर छन्नी को ऐसे उल्टा करके तेल के ऊपर वड़े को छोड़ देना है। ऐसे अगर आप बनाएंगे उंगलियों का निशान भी नहीं आएगा और एकदम परफेक्ट साइज़ का अंदर में एकदम राउंड छेद होगा, ऐसा वड़ा बन के रेडी हो जाएगा। प्रैक्टिस अगर हो तो आप हाथ से भी ये कर सकते हैं, हाथ से उंगलियों से लेके फिर अंदर बीच में छेद करके डाल सकते हैं। मैं जब भी ऐसा करती हूँ उंगलियों का एक अलग निशान आ जाता है वड़े में, देखने में अच्छा नहीं लगता। मेरे लिए तो यही बेस्ट प्रोसेस है, चाय छन्नी वाला प्रोसेस। इससे इजीली बन जाता है और शेप भी एकदम परफेक्ट आता है। मीडियम फ्लेम में इसे तलिएगा, हाई फ्लेम में मत तलिए। देखिए मैं एक तोड़ के दिखाती हूँ, वड़ा जो है ऊपर से कितना क्रिस्पी है और अंदर देखिए एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी है। परफेक्टली रेस्टोरेंट जैसा मेदू वड़ा बन के तैयार हो गया घर में। INGREDIENTS भी कुछ खास नहीं है, सब कुछ घर में ही अवेलेबल रहता है और प्रोसेस भी बहुत ही ज़्यादा इजी है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। इंस्टेंट सांभर के साथ साथ इजी प्रोसेस में बड़ा वड़ा जो है वो भी मैंने आपको दिखा दिया है कैसे बनाते हैं, बहुत ही इजी तरीके से। आप में से बहुत लोग बनाते भी होंगे घर में और पता भी होगा कैसे बनाना चाहिए। मैं बस कैसे मैं बनाती हूँ घर में, मेरा वाला रेसिपी आपके साथ शेयर किया। I hope कि आप सबको अच्छा लगेगा। इसे फॉलो करके इसे घर में बना के ज़रूर देखिएगा, स्पेशली सांभर। वड़ा बनाने का एक ही प्रोसेस होता है जो मैंने आपके साथ शेयर किया है, यही प्रोसेस है। सांभर जो मैंने इंस्टेंटली बनाया है इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि कैसा लगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा, I hope. देखिए मैंने कटोरे में सर्व भी कर लिया है, वड़ा ले लिया है मैंने दो, ऊपर से मैंने डाल लिया है सांभर। ये हो गया सांभर डिप वड़ा, जैसा कि हम लोग रेस्टोरेंट में जाके खाते हैं ब्रेकफास्ट में। बहुत ही इजी तरीके से मैंने दिखाया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो Pls like कर दीजिए। Take care.